कंप्यूटर सीखने के लिए हमारे चरनल ЛerN KODim को सबस्क्राइब करें Hi Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको Hub Network Device के बारे में बताऊंगा की हब Network Device क्या होता है, इसका क्या Advantage, Disadvantage है यह बहुत ही इंपोर्टन टॉपीक है हमारा Networking का एक्जाम में हब के बारे में अक्सर पूछा जाता है तो सबसे पहले हम देखेंगे वाट इस हब उसके बाद फूल एक्स्प्लेनेशन मतलब एडवांटेजेस डिसडवांटेजेस सभी चीजे में आपको बताऊंगा हब के बारे में कोई भी डाउट नहीं बचेगा तो अभी हब क्या होता है वो देखो हब इस नेट्वर्ट डिवाईस दैट इस उस्टू करेंट मुल्टिपल कंप्य करना है तब आप हब नेट्वर्ट डिवाईस यूज कर सकते हो सेकंड पॉइंट क्या होता है ओल दी इंफोर्मेशन सेंट टू दी हब इस ऑटोमेटिकली सेंड टू इच पॉर्ट टू एवरी डिवाईस हब से जो भी इंफोर्मेशन को हम सेंड करते हैं वह अपने आप ह गुरूप में 40 लोग एड है ठीक है अगर आप को भी मैसेज उस गुरूप में छोड़ते हैं तो चालिसों के पास अपने आप मेसेज पहुंच जाता है तो ठीक हब में भी वैसे ही होता है कोई भी मेसेज अगर आप हब में सेंड करेंगे नहीं किसी दूसरे सिस्टम में तो सभी के पास पहुंच जाएगा यानि प्राइवेट नहीं होता ब्रोड कास्टिंग के लिए बेस्ट होता है थर्ड पॉइंट क्या है अहाब इस एक्सपेंसिव लेस इंटलीजेंस एंड लेस कॉंप्लिकेटेड हब जो है हमारा वह काफी ज्यादा सस्ता होता है लेस होता है लेस इंटलीजेंस का मतलब यह होता है कि अगर आप किसी प्राइवेट मेसेज को किसी एक प्राइवेट सिस्टम में सेंड करना चाहते हैं तो आप नहीं कर सकते हैं वह अन्नेसेसरी सभी के पास पहुंच जाएगा इवेल उन सभी को ज़ौरत नहीं है फिर भी वह तो सभी के पास मेसेज पहुंच जाएगा ठीक है इसलिए लेस इंटलीजेंस एंड लेस कॉम्प्लिकेटेड का मतलब आप इसमें असानी से किसी दूसरी सिस्टम को एड़ कर सकते हो अगला पॉइंट क्या है हाब जनरली यूज्ज तू करनेट कंप्यूटर्स इने लैन ह MAN अगले अगयर आप इसपूल कोलेड़ इस वहां को रखट आपने लेट कंपटेगी से से अने पॉज लोकड डिवाइब करता है ऐस्वाइब कि अगर आपको काहिं भी लोकाल ए्रिया नेट्वर्क अपना त्यार करना है तो आपको सब्सीं एसररा करना हैी होग सबाद उस local area network में जितने computer को चाहे connect कर सकते हैं within some ranges last point क्या है transmission mode of hub is half duplex half duplex का मतलब यहाँ पे यह होता है ना कि hub में या तो आप एक time पे message को send कर सकते हो या फिर message को receive कर सकते हो लेकिन दोनों काम एक time पे नहीं कर सकते हैं उसी को बोलते हैं हाप duplex यहाँ पे figure आपको दिख रहा होगा इसी को बोलते हब यहाँ पे देखो हब में चार port है एक दो तीन चर यह port होता है और हर एक port से एक एक system connected है अगर माली यह वाला system कोई message किसी को भी send करेगा ना हाब के दुरू तो वह अपने आप इन तीनों के पास पहुंच जाएगा अगर यह इसको send करना चाहता है तो private message send नहीं कर सकता इन सभी के पास message पहुंच जाएगा अगर इनको जरूरत नहीं है फिर भी इन दोनों के पास message आएगा तो यह होता हब का simple figure अभी चलिए हब यूज करने का advantage क्या मिलेगा disadvantage क्या होता है उससे भी जानते हैं हाब यूज करने का first advantage क्या है simple सा the hub can broadcast the message हाब अगर आप यूज करते हैं यह आपके message को broadcast कर देता है इस figure को आप देखें यहाँ पे अगर मालीजे यह particular computer system कोई भी message send करता है इस hub के थुरू तो इसका message अपने आप broadcast हो जाएगा इन तीनों के पास पहुंच जाएगा इसे इन तीनों के पास अलग अलग send क करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह हब से connected है जैसे यह कुछ send करेगा तीनों के पास पहुंच जाएगा उसी को बोलते हैं broadcast second point क्या है अपना it is less expensive that anyone can use it हमारा काफी सस्ता होता है इसी लिए न कोई भी इसे यूज कर सकता है second point यह होता है यह भी advantage है third point क्या है easy installation easy installation का मतल अब device को purchase करना है उसके बाद अपने computer system को इससे connect कर देना है जैसे ही आप connect करोगे आपका local network तयार हो जाएगा ठीक है तो यही मतलब होता है easy installation का इसमें यह भी आप बोल सकते हो कि आप कोई भी दूसरा computer system को बाद में इसमें add भी कर सकते हो fourth point क्या है robust यह robust होता है इसका मतलब क्या होता है कि माल लिजे आपका यह computer खराब हो गया ठीक है तो इसका मतलब यह नहीं कि यह तीनों भी बरबाद हो गए हमारा हब सही है यह तीनों भी सही है तो यह तीनों अपना काम वैसे ही करते रहेंगे जैसे इसके रहने के पहले कर सब्सक्राइए चाहँ कोई रोल नहीं के तो इनका NOR मिल्ट प्राइवेट और परसेल डेटता को सेंड नहीं कर सकते इस सेखिर को देखो मालो हमारा यह computer system इसको कुछ private message send करना चाहता है तो जैसे ही send करेगा इन तीनों के पास आ जाएगा यह दोनों भी जूट मुट का data को receive कर लेंगे जब कि इन्हें जौरत भी नहीं है क्यों कर लेंगे क्योंकि यह हम से connected है तो broadcast हो जारा message थर्ड पॉइंट क्या है हाब डेजन प्रवाइड एनी सेक्यूरिटी हमारा जो हाब होता है वो कोई सेक्यूरिटी प्रवाइड नहीं करता मालेज़े यह अपना कोई private data सिर्व और सिर्व इसको देना चाहरा है कोई सेक्यूरिटी नहीं है यह सभी के पास पहुंद जाएग ठीक है तो यह भी सेक्यूरिटी और मालेज़े आप कोई नेटवर्ट से कनेक्ट होते तो वहां पर भी सेक्यूरिटी नहीं देगा कोई भी आपके नेटवर्ट को डिस्ट्रॉय कर सकता है फॉर्थ पॉइंट क्या है हाब कैनोट सपोर्ट फूल डूपलेक्स ट्रांस्मि कर ये या तो डेटा को रिषीव कर ये लेकिन दोनों एक टाइम पर नहीं कर सकते तो यह इसका डिसड्वशंट होता है तो इस वीडियो में मैंने आपको क्या बताया हाब यूज करने का डिसद्वांटेज और साथी सथ हम निटवर्ट डिवाइस को यूज करने का हमारा एडवांटिज क्या है अगर वीडियो आपको पसंद आ गया होगा तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए चानल पर नहें तो चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए